Hello friend, welcome back to my channel. Friend, आज की video में आप लोग को 40 अस्तर वाले ब्लाउज की कटिंग शेयर करूंगी बड़े आसान तरीके से। तो video को अंत तक जरूर देखिएगा, स्किप करके बिल्कुल मत देखिएगा। इसी के साथ video को शुरू करते हैं। तो यहाँ पे अस्तर है और यहाँ पे मेन कपड़ा है, यहाँ पे अस्तर और यहाँ पे लेस था। लेस जो लिए हैं वो स्लीव्स में लगाना है। तो यहाँ पे 80 सेंटीमीटर अस्तर है। सबसे पहले हम अस्तर की कटिंग करेंगे। तो यहाँ पे इस तरह से अस्तर को बराबर से बिछा लेंगे। तो यहाँ पे इसका मेजरमेंट देख लेते हैं। लंबाई है 14 इंच, सीना है 40 इंच, कमर है 34.5 इंच, आगे गला 7 इंच, पीछे गला 8 इंच, स्लीव्स की लंबाई है 5.5 इंच, मोहरी है 7 इंच। इसी मेजरमेंट पे हम कटिंग करेंगे। तो यहाँ पे जितना हमारा सीना है उसी हिसाब से 2 इंच मार्जिन लेके कपड़े को इस तरह से फोल्ड कर लेंगे। उसके बाद यहाँ पर नीचे इस तरह से बराबर कर लेंगे। उसके बाद यहाँ पे लंबाई का निशान लगाएंगे। तो लंबाई है 14 इंच, 1 इंच मार्जिन लेके यहाँ पे 15 इंच पे निशान लगाएंगे इस तरह से। उसके बाद यहाँ पे कंधा रखेंगे, कंधे की चौड़ाई 6 इंच पे रखेंगे इस तरह से। उसके बाद यहाँ पे सीधी लाइन खींच लेंगे इस तरह से। उसके बाद यहाँ पे आर्मोल की लंबाई रखेंगे। तो यहाँ पे आर्मोल की लंबाई रखेंगे 5.75 इंच पे। उसके बाद यहाँ से भी इस तरह से चेक करेंगे। तो यहाँ पर भी इस तरह से 6 इंच पे निशान लगाएंगे। उसके बाद इस निशान को इस तरह से सीधा कर लेंगे। उसके बाद यहाँ पर सीने का निशान लगाएंगे। तो सीना है यहाँ पे 40 इंच, 40 का चौथाई 10 इंच। उसके बाद 2 इंच मार्जिन लेंगे। तो यहाँ पे इस तरह से सीधी लाइन खींचेंगे इस तरह से। उसके बाद यहाँ पर इस तरह से कमर का निशान लगाएंगे। तो कमर है 34.5 इंच, 34.5 का चौथाई हिस्सा 8.5 इंच,
एक पॉइंट। उसके बाद यहाँ पे 1 इंच डॉट का 2 इंच मार्जिन इस तरह से। उसके बाद यहाँ पे सीधा निशान लगाएंगे इस तरह से। उसके बाद यहाँ पर इस तरह से गले की चौड़ाई रखेंगे। तो गले की चौड़ाई 2.75 इंच पे रखेंगे इस तरह से। उसके बाद इसकी लंबाई रखेंगे 8.5 इंच पे, क्योंकि इसमें हाफ इंच मार्जिन। उसके बाद यहाँ से नीचे से इसकी चौड़ाई रखेंगे 3.5 इंच पे इस तरह से। तो यहाँ पे 3.5 इंच पे रखेंगे इस तरह। उसके बाद यहाँ से इस तरह से मिला लेंगे, बॉक्स बना देंगे। उसके बाद इसमें गोलाई का शेप दे देंगे। उसके बाद यहाँ से आर्म होल 1.5 इंच पे रखेंगे, बैक पार्ट में 1.5 इंच पे रखेंगे। तो यहाँ पे 1.5 इंच पे निशान लगाएंगे। उसके बाद यहाँ से इस तरह से गोलाई कर देंगे। उसके बाद यहाँ से डॉट का निशान लगाएंगे। तो यहाँ से 3.75 इंच पे निशान लगाएंगे इस तरह से। उसके बाद यहाँ नीचे से भी इस तरह से 3.75 इंच पे निशान लगाएंगे। अब इस निशान को इस तरह से मिला लेंगे, बराबर कर लेंगे। तो यहाँ से स्केल से इस तरह से बराबर कर लेंगे। उसके बाद यहाँ पर इस तरह से जो 1 इंच मार्जिन लिए हैं डॉट का, इस तरह से निशान लगा देंगे। ये पकड़ के हमको डॉट लगाना है, प्लेट बनाना है। तो यहाँ पे निशान कंप्लीट हो गया। अब इसकी कटिंग करेंगे। फ्रेंड, मेरी video थोड़ा सा भी हेल्पफुल लगे तो मेरे video को लाइक करके अपनी फैमिली में शेयर कर दीजिएगा। एक प्यारा सा कमेंट जरूर करिएगा। चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। तो यहाँ पर इसी तरह कटिंग करते जाना है एकदम निशान पे। तो यहाँ पे कटिंग कर लिए हैं। उसके बाद इस तरह से कैंची के नोक से पीछे का निशान उठाएंगे। उसके बाद यहाँ पर सेंटर पे कट लगाएंगे। उसके बाद जो कैंची के नोक से निशान उठाए से उसको भी इस तरह से लाइन खींच देंगे। उसके बाद यहाँ पे बैक पार्ट की कटिंग हो गई है, फ्रंट पार्ट की कटिंग करेंगे। तो यहाँ पर इस तरह से जो पार्ट में कटिंग किए थे तो यहाँ पर इस तरह से एक ही अर्ज में कटिंग करेंगे। तो सबसे पहले यहाँ पर सीधा का निशान लगाएंगे, कपड़े को सीधा कर लेंगे। उसके बाद यहाँ पर इस तरह से इंची टेप को रखेंगे इस तरह से। उसके बाद यहाँ से जो हाफ इंच सिलाई मार्जिन हाई हुक का उसको छोड़ के इस तरह से कंधे की चौड़ाई रखेंगे 6 इंच पे। उसके बाद यहाँ से इस तरह से लंबाई का निशान लगाएंगे। तो यहाँ बैक पार्ट में 15 इंच रखे तो यहाँ पे 16 इंच पे निशान लगाएंगे इस तरह से, 1 इंच बड़ा। तो यहाँ पे इस तरह से 16 इंच पे निशान लगाएंगे। इस निशान को इस तरह से सीधा कर लेंगे। उसके बाद यहाँ से आर्म होल का निशान लगाएंगे। तो यहाँ पे सेम जैसे बैक पार्ट में लगाए हैं उसी तरह से फ्रंट पार्ट में भी लगाएंगे। तो यहाँ पे नापेंगे, जो यहाँ पे ये हाई हुक का मार्जिन छोड़े हैं उसको छोड़ते हुए इस तरह से निशान लगाएंगे। उसके बाद यहाँ पर इस तरह से यहाँ से क्लियर कर लेंगे 6 इंच। तो इस तरह से सीधा लाइन खींचेंगे। उसके बाद यहाँ से इस तरह से आर्म होल का निशान लगाएंगे। आर्म होल फ्रंट पार्ट में 1 इंच पे रखेंगे, इस तरह से गोलाई कर देंगे। उसके बाद यहाँ पे सीना का चौथा हिस्सा रखेंगे। उसके बाद यहाँ पे इस तरह से कमर का चौथा हिस्सा रखेंगे। जितना आपका कमर सीना है उसका चौथा हिस्सा रखना है। उसके बाद यहाँ पे 2 इंच मार्जिन लेना है, प्लस डाट का 1 इंच लेना है। इस तरह से सीधी लाइन खींच देंगे यहाँ पे इस तरह से। उसके बाद यहाँ पर इस तरह से 3 इंच पे गले की चौड़ाई रखेंगे। उसके बाद यहाँ पर इस तरह से निशान लगाएंगे। तो यहाँ पर इस तरह से 7.5 इंच पे निशान लगाएंगे, क्योंकि 7 इंच तैयार आएगा, हाफ इंच मार्जिन है। इस निशान को इस तरह से ऊपर के तरफ मिला देंगे। उसके बाद यहाँ पर इस तरह से गोलाई दे देंगे। उसके बाद यहाँ पर इस तरह से कंधे पे इंची टेप को रखेंगे। उसके बाद यहाँ पर इस तरह से 10.5 इंच पे डॉट का निशान लगाएंगे। उसके बाद यहाँ से 3.75 इंच पे निशान लगाएंगे। यहाँ से भी 3.75 इंच पे निशान लगाएंगे। उसके बाद इस निशान को इस तरह से सीधा कर लेंगे। उसके बाद यहाँ से इस तरह से 1.75 इंच पे निशान लगाएंगे। इस तरह से तिरछे में इस तरह से गोलाई में निशान लगा लेना। उसके बाद इस निशान को इस तरह से तिरछे में खींचेंगे। उसके बाद ये वाला निशान को इस तरह से खींचेंगे। उसके बाद इसी तरह से सभी निशान को बराबर कर लेंगे यहाँ पर इस तरह से। उसके बाद यहाँ पर लिख देंगे 40 इंच सीना है, 34.5 इंच कमर है। तो यहाँ पे निशान कंप्लीट हो गया। उसके बाद इसकी हम कटिंग कर देंगे इस तरह से। तो जिस तरह निशान लगाएं उसी निशान पे सेम कटिंग करना है। तो यहाँ पे जो आई हुक का निशान लगाया है एक्स्ट्रा, उसको लेके इस तरह से कटिंग करते जाना है। इसी तरह से कपड़े को बराबर करते जाना है और कटिंग करते जाना है। तो यहाँ पे कटिंग कर ली है। उसके बाद इस तरह से कैंची की नोक से डॉट का निशान उठाएंगे तो इस तरह से। उसके बाद यहाँ पर इस तरह से सेंटर पे कट लगाएंगे। इस तरह कट लगाने से आसानी हो जाता है, डॉट डालने से कोई दिक्कत नहीं होता है, डॉट एक बराबर पड़ता है। तो यहाँ पे इस तरह से पलट लेंगे, पलट के पीछे का भी निशान उठा लेंगे इस तरह से। तो यहाँ पे निशान कंप्लीट हो गया है। उसके बाद यहाँ पे बैक पार्ट फ्रंट पार्ट की कटिंग हो गई है। अब हम स्लीव्स की कटिंग करेंगे। तो यहाँ पे इस तरह से कपड़े को 2 फोल्ड करके यहाँ पे 4 फोल्ड कर लेना। उसके बाद यहाँ पर इस तरह से लंबाई का निशान लगाएंगे। तो यहाँ पे 5.5 इंच है तैयार, तो यहाँ पे इस तरह से 6.5 इंच पे निशान लगाएंगे। उसके बाद यहाँ पे ये मोरी है 14 इंच, 14 का हाफ 7 इंच। उसके बाद यहाँ से 2.5 इंच पे डाउन करेंगे आर्महोल को। उसके बाद यहाँ से 8 इंच 2 पॉइंट पे निशान लगाएंगे। उसके बाद यहाँ पर इस तरह से 2 इंच मार्जिन लेंगे। इस निशान को इस तरह से इस निशान से मिला लेंगे। उसके बाद यहाँ से गोलाई कर देना है इस तरह से। तो यहाँ पे बहुत ही आसान तरीका है स्लीव्स की निशान लगाने की। तो यहाँ पर इस तरह से कटिंग कर देंगे। तो यहाँ पे देखिए कितना परफेक्ट ये स्लीव्स की कटिंग हुआ है। उसके बाद यहाँ पर सेंटर पे कट लगाएंगे। उसके बाद यहाँ पर इस तरह से नाप के इस तरह से निशान लगाएंगे, क्योंकि ये अस्तर वाला है तो यहाँ पे ये फोल्ड करना है। तो यहाँ पे इस तरह से पलटने वाला बनेगा। तो यहाँ पे इस तरह से हाफ इंच मार्जिन रहेगा आगे की तरफ। उसके बाद यहाँ से इस तरह से गहराई दे देना है इस तरह से फ्रंट पार्ट में। तो यहाँ पे इस तरह से कट का निशान लगाएंगे इस तरह से क्रॉस का। उसके बाद यहाँ पर ये अस्तर की कटिंग हो गई। अब यहाँ पे मेन कपड़े की कटिंग करेंगे। तो यहाँ पे देखिए लाइनिंग बना है, तो यहाँ पर इस लाइनिंग को इस तरह से सीधा रखना है। तो यहाँ पे कपड़े को इस तरह से लाइनिंग वाला इस तरह से फोल्ड करेंगे, इसको इस तरह से डबल फोल्ड कर लेना है।
उसके बाद यहाँ पे जो अस्तर की कटिंग की है उसको इस तरह से बराबर से इस पर इस तरह से बिछा लेंगे, एकदम बराबर से रख लेना है यहाँ पे एकदम मिला के।
उसके बाद यहाँ से इस तरह से कटिंग करते जाना, यहाँ से बराबर कटिंग करना। उसके बाद यहाँ से इस तरह से एक्स्ट्रा कपड़ा लेते हुए कटिंग करते जाना है। तो यहाँ पे video को स्किप करके बिल्कुल मत देखिएगा, नहीं तो आप लोग को समझ में नहीं आएगा कि ब्लाउज़ की कटिंग कैसे होती है। तो यहाँ पे video को पूरा देखिएगा, तभी आप आसानी से अपने घर में ब्लाउज़ की कटिंग कर सकती हैं। तो यहाँ पे इस तरह से कटिंग करते जाना है।
तो यहाँ पे बैक पार्ट और फ्रंट पार्ट की कटिंग हो गई है। अब स्लीव्स की कटिंग करेंगे। तो यहाँ पे स्लीव्स के लिए यहाँ पे जो कपड़ा बचा है इसको इस तरह से खोल लेंगे, इसको इस तरह से उल्टा सीधा देख लेना है। उसके बाद यहाँ पर इसको इस तरह से डबल फोल्ड करेंगे, इस तरह से फोल्ड कर लेना है। लाइनिंग देख के लाइनिंग खड़ा रहेगा, बेड़िया नहीं कटेगा, ये खड़िया कटेगा। तो इसको इस तरह से फोल्ड कर लेना है। फोल्ड करके इस तरह से बिछा लेंगे। उसके बाद यहाँ पे इस तरह से एक्स्ट्रा कपड़ा लेते हुए कटिंग करते जाना है। तो यहाँ पे इस तरह से मेन कपड़े की कटिंग हो गई है। तो यहाँ पे स्लीव्स की भी कटिंग हो गई है। पे देखिए कितने आसान तरीके से 40 साइज अस्तर वाले ब्लाउज की कटिंग हो गई है। तो फ्रेंड आज की video कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताइएगा। I hope ये video आप लोग को पसंद आया तो लाइक करिए, चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब करिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट video में। Thanks for watching.